कॉस्चन नमबर 5 जैसे हम पहने बिस्किस कर रहे हैं जिसके 4 पार्ट तक हम देए हैं अब आपने इसका 5 पार्ट मतलब केने solve करना है इसका 5 पार्ट में क्या है c-b सबसे कहले हम रेफ्रेंट साइड ले लेंगे जैसे हम पहने वाले कॉस्चन पर करते हैं दूसरे कहले हम स्टोडर समना c-b कर लेंगे c-b करने के बाद फिर हम प्लस-a कर लेंगे ताकि हमारा कॉश्चन दूजी कर जाए c-b 1-1 & 1 2-2 & 2 3-1-3 c-b कर लेते हैं दो हमारे पास आएगा वो यह है Minus 1, minus 1, 0 plus 1, 0 minus 1, 0 minus 2, minus 2 plus 2, 3 minus 2, 1 minus 3, 1 minus 1, 2 minus 3. अब हमारका अंसर जो है गास्टोर इस माइनिस 2, 1 minus 1, minus 2, 0, 1, minus 2, 0, minus 1. इस्टोरण हमारका सी माइनिस बी का अंसर है. अब हम क्या करेंगे सी माइनिस बी का जो अंसर है वो a plus a का जो माइनिस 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 बी का जो अंसर है वो मैं यहां पे लिख देती हूं. minus 2, 0, 1, minus 2, 0, minus 1, minus 2, 0, 1, minus 2, 0, minus 1, a matrix हमारे पास है student. वो हमारे पास है, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 1, minus 1, and 0. हम अब क्या कर लेते हैं? इसको एड़ कर लेते हैं, minus 2, plus 1, 1, 1, plus 2, minus 1, plus 3, minus 2, plus 2, 0, plus 3, 1, plus 1, minus 2, plus 1, 0, minus 1, minus 1, and plus 0. तो अंसर इसका find out कर लेते हैं, वो यह है हमारे पास, minus 1, 3, 2, 0, 3, 2, minus 1, minus 1, and minus 1. student, हमारे पास, यह left-hand side है, अब हम इसकी right-hand side कर दो. अब हम right-hand side को discuss करते हैं, वो क्या है हमारे पास, c plus a minus b. student, हमें क्या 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 था? लेफ़-hand side में क्या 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 था? इस side को सबसे पहले मतब सॉल किया था. तो हम A-B को solve करते हैं सबसे पहले A का matrix लिख लेते हैं 1, 2, 3 2, 3, 1 1, minus 1, and 0 matrix B लिख लेते हैं students वो ये है 1, minus 1, 1 minus 2, minus 2, 2 3, 1, 3 अब हम क्या इसका answer find out लेते हैं 1, minus 1 2, plus 1 2, plus 1 क्यों हो आए students है ये minus था, ये negative, negative, positive हो जाते हैं उसके बाद क्या आएगा हमारे पास 3, minus 1 2, plus 1 2, plus 2 2, minus 2 2, minus 2 3, plus 2 0, 3, 2 0, 5, minus 1, minus 2, minus 2, minus 2, and minus 3 अब हमारे पास ये a minus b का answer आजाएगा अब नेक्स हम क्या करेंगे a minus b plus c करके उसके बाद लेफट हैं और राइट हैं क्या करेंगे 2, 0, 5, 1, minus 2, minus 2, and minus 3 3, 3, 7, 6, 4, 4, 5, minus 1, and 3 इसि पास ये निमे कि ये ने आजा हो पास लेफट हंट साइड आईएं ये हमारे पास राइट हंट आएट राइट हंट साइड साइड आ गये तो बर की और इस मेंशा राइट प्रेट हैंड साइड का हम इसको सॉल्ट करते हैं उसके बाद हम इसका अंसा निकार देड़ है अज한다 मिनस वान निकार उसके लघर हैं जसके एलना ecc 2, 2, minus 3 remember we have a right hand side that will come from this state minus 1 3, 2 0, 3, 2 minus 1, minus 1 and minus 1 remember we have a right hand side and the same reason we have a left hand side one minus 1 3, 2, 0, 3, 2 minus 1, minus 1 and minus 1 नहीं हाँ इस है ए přाफ हाट बाड और राइट प्लॉफ कर साइड से्मेल आपर प्लॉफ करUM थित तूर्प हे पलॉफ करेंगे लैफ अड़ साइड सेम मैंछेड आप alan हैं 2019 TWO Carm vari concludomi कि प्लॉफ करेंगे जर एक स्कूर्ण का हम्ने और कोड़िए साशुन मारे पास एक मैट्रिक्स है 1, 2, 3, 3, 2, 3, 1, and 1, minus 1, 0. अब मैट्रिक्स भी लिख लेंगे, students, जो हमारे पास है 1, minus 1, add 1. उसके बाद 2, minus 2, add 2, 3, 1, 3. इसको multiply कर देंगे. student, इसके multiply कर देंगे, आपस में. 2 को, सबसे पहले 2 को मैं multiply करके, then इसको add कर देंगे. 2, 4, 6, 4, 6, 2, 2, minus 2, add 0. 1, minus 1, 1, 2, minus 2, 2, 3, 1, 3. इसको add कर देंगे, add करने के बाद मैं direct answer लिख रही हूं, student, इसके question कर दी है, अब direct answer बनता है. तो हमने क्या direct answer इसका निकाला है, 3, 3, 7, 6, 4, 4, 5, minus 1, 3. This is left hand side, right hand side को करते हैं, student, यह है, तो सबसे पहले क्या कर देंगे, students, A plus B कर देंगे, A plus B का मैं direct answer लिख रही हूं, तो यह direct आप करते हैं, तो कि इतना lengthy lecture होगे, है, A की मतलब उसके, तो direct answer हमारे पास जो आएगा, A plus, A plus B का वो यह है, students, कि पहले मैं A matrix लिख रही हूं, इसके बाद मैं direct answer लिख रही हूं, okay students, हमारे पास जो A plus B matrix है, वो यह है, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 1, 1, minus 1, add 0, उसके पास हमारे पास है, 1, minus 1, 1, 2, minus 2, 2, 3, 1, 3, यह हमारे पास metric A और B है, इसका direct answer मैं आपको लिख के देरी हूं, 2, 1, 4, 4, 1, 3, 4, 0, 3, यह हमारे पास A plus B का answer है, अब इस A plus B का answer में A add कर देंगे, अब आपस राइट आपके 6, 7, 8, 9, 10 जो बाट है, वो मैं आपके लिए छोड़े हूं, आप में good try करना है, अगर कोई problem हो तक को में बॉक्स में हुज़े बता रहा है, फिर मैं सौंक हूं, A, metric A को लें, 1, minus 2, 3, and 4, B के metrics है हमारे पास, 0, 7, minus 3, and 8, क्या करते हैं, fight करें, first हमने यह fight करना है, 3, A, minus 2, B, अब क्या करना है, 3, A, minus 2, B करना है, इदर लिख लेंगे, 3, A, minus 2, B, 3, scalar multiplication है, 1, minus 2, 3, 4, minus 2, 0, 7, minus 3, and 8, पास दोनों को multiply कर देंगे, then इसके साब subtract करेंगे, तो मारे पास जो answer आएगे, वह मैं लिखती हूं, हमारे पास जो multiply किया, 3, minus 6, 9, 12, minus 0, 14, 6, 16, सब्स्टेक्ट किया, तो मारे पास जो answer आएगे, students, यह है, 3, minus 1, 3, 15, minus 4, अब इसकी right hand side पर करते हैं, हमारे पास जो है, वह यह है, students, की left hand side ही है, हमारे पास, ठीक है, 2, A, transpose, minus 3, B, transpose, जा करेंगे, 2, A, transpose, minus 3, B, transpose, सबसे पहले, students, यह हमने find out करना है, ना, सब्सक्राइब करना है, A का matrix लेंगे, 1, minus 2, minus 2, and 4, इसका transpose ले लेंगे, 1, minus 2, minus 2, and 4, B का matrix लेंगे, जो यह है, हमारे पास, 0, 7, minus 3, and 8, इसका transpose लेंगे, हमारे पास, 0, 7, minus 3, and 8, अब students, क्या करेंगे हम, यह वाला process कर देंगे, 2, A, transpose, minus 3, B, transpose, क्या होगा, 2, A transpose, A transpose कर यह answer है, 1, minus 2, minus 2, 4, minus 3, B transpose कर क्या answer है, 0, यह वाला है, 0, minus 3, 7, and 8, multiply कर देंगे, दोनों को 2, 2 को अंदर, minus 4, minus 4, 8, 3 को multiply करेंगे, 3, 0 आएगा, 3, 0 के साथ बटिता है, 0, 3, 3's are 9, minus 3, 7's are 21, 3, 8's are 24, अब students, हम इन को नेक्टिब करके, मैं इसका direct answer लिखते हूँ, मुझे हैं है, मैंने पास, 2, 15, minus 25, and last is minus 16, यह हमारे पास sort हो गया, question number 6, question number 7, question number 7, को हम discuss करते हैं, इसमें क्या कहता है, है, if, 2, metric 2, 4, minus 3, and A, student C है, हमारे पास कोई variable है, इसकी value, ठीक है, plus 3, 1, B, 8, minus 4, 1, B, 8, minus 4, हम क्या करना है, students, is equal to, यह is equal to, मैं इदर दिखने हैं, उदर जगा नहीं थी, is equal to, 7, 10, 18, and 1, find करना है, A और B की value find out करना है, ठीक है, find A and B करना है, सबसे पहले क्या करेंगी हम E2 को multiply कर देंगे, ठीक है, is equal to, यह रहने जाएंगे, two twos are four, four twos are eight, three twos are six, two eight, okay, students, उसके बाद, हम three को multiply कर देंगे, अंदर सबके साथ, three, three b, eight, minus four, is equal to, seven, ten, eighteen, and one, अब क्या करेंगे, students, अब हम क्या करना है, इसके साथ हमने, is equal to करते हैं, क्या से एड करते हैं, four plus three, eight plus three b, minus six plus eight, minus four plus two plus two a minus four, sorry, यहां पे twelve आएगा हमारे पार, three इगर four के साथ multiply है, twelve आएगा, seven, ten, eighteen, and one, three b is equal to ten, two a minus twelve is equal to one, चीक है, तो हमने क्या करना है, देखें, हमारे पास ना पीछे और भी थी, वो is equal to एक जुसरे के आ गए, मैंने नहीं देखी, क्योंकि हमारे पास देखें, seven is equal to seven के आ गया, अच्छा, eight is equal to eight ten के आ गया, सिर्फ दो है, जिसमें variables है, वो एक बुसरे के एक वह नहीं है, उसमें से हम values को मतलब find out कर लगते हैं, अगर one को लें, तो one हम अगर हम ले, three b, अगर हम ten minus eight करें, three b, two आएगा, b is equal to two by three, two a, twelve को जड़र ले जाएंगे, one plus twelve, thirteen, two a आएगा, two a is equal to thirteen, a is equal to thirteen by two, a और भी तो आएगा,